हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, welcome to our channel KGF junction. तो बच्चों, हमारी जो लास्ट क्लास थी LCM और HCF की, वो तो आपने देखी ही होगी। अगर आपने वो क्लास अभी भी नहीं देखी है तो ऊपर जो लिंक दिया गया है उस पर जाकर आप पहले उस क्लास का बेसिक्स सीख सकते हो। दोस्तों, हमने अपनी लास्ट क्लास में LCM और HCF इनके क्या बेसिक्स होते हैं इन पे हमने क्लास करी थी। वहाँ पे मैंने आपको सिखाया था जो सिंपल संख्याएं होती है, जैसे मान लीजिए कहीं लिखा है पंद्रह, इक्कीस, तैंतीस, कि इनका HCF क्या है, ठीक ना। और छोटी छोटी संख्याओं का HCF निकालने की ट्रिक भी मैंने आपको सिखाई थी। लेकिन अब बच्चे क्या सोचते हैं कि पेपर में हमेशा छोटी संख्या तो आती नहीं, मान लीजिए बड़ी संख्या भी आती है, जैसे मान लीजिए एक हज़ार चौवालीस, दो हज़ार एक सौ बत्तीस, तीन हज़ार पैंसठ, कि सर जब इतनी बड़ी संख्या होती है तो इनका HCF कैसे निकाला जाता है, क्योंकि इसको तो अगर आप डिवीजन मेथड से भी करोगे तब भी टाइम लगेगा। तो बच्चों, आज का जो हमने टॉपिक बनाया है वो सिर्फ आपके HCF को इंप्रूव करने के लिए कि कितनी भी बड़ी से बड़ी संख्या हो, मैं आपको कुछ उसके बेसिक ऐसे कॉन्सेप्ट बताऊंगा, कुछ ट्रिक ऐसी बताऊंगा जिससे उन सवालों को और बहुत ही कम टाइम में आराम से सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए बच्चों, आइए बिना देरी के अपनी आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों, अपनी लास्ट क्लास में मैंने आपको ऐसी संख्याओं का HCF निकालने की ट्रिक भी सिखाई थी कि कैसे हम LCM मेथड से फटाक से पूरा LCM निकाले बिना भी इसका आंसर आराम से निकाल सकते हैं। आप सबको याद भी होगा, जैसे मान लीजिए पंद्रह, सत्ताईस और बयालीस। एक बात मैंने आपको सिखाई भी थी कि HCF वो संख्या होती है जो कि सभी संख्याओं में कॉमन होती है। तो जैसे मैंने ये भी सिखाया था आपको, तीन तीन से करेंगे तीन पंचे पंद्रह, तीन तीन सत्ताईस और तीन से काटेंगे तीन एकम तीन, तीन चौक बारह। इसके बाद हम क्या देखते हैं कि अब इन तीनों संख्याओं में कोई भी संख्या कॉमन नहीं है। तो मैंने आपको पहले भी सिखाया था कि यहीं से हमारा HCF आ गया। इतनी बात मैंने आपको सिखाई थी बच्चों, ठीक है ना। ऐसे इस संख्या निकालना और ऐसे मैंने बहुत सी संख्या को आपको निकालना सिखाया था। तो आज हम ये नहीं सीख रहे, ठीक है ना, आज हमारा क्वेश्चन कुछ और है, लेकिन उस क्वेश्चन से पहले मैं आपको कुछ चीज़ सिखाना चाहूँगा। देखिए बच्चों, बेसिक से बता रहे हैं कुछ चीज़ों को, देखिएगा। जैसे मान लीजिए कि मेरे पास दो संख्या है, एक संख्या है ट्वेंटी और दूसरी संख्या है मेरे पास ट्वेंटी फाइव। ये बात समझ में आई आपको बच्चों? अगर मैं ये कहूँ कि मेरे पास, ठीक है, अगर मैं इन दोनों का रेशियो निकालूं, ये बीस है और ये पच्चीस है, तो मेरी फर्स्ट संख्या और जो सेकंड संख्या थी, तो इनका रेशियो क्या आएगा, मतलब अनुपात। तो ध्यान से देखिए, अनुपात मतलब क्या होता है कि जैसे ये दो संख्या हैं तो इसमें कॉमन क्या है। अगर मैं देखूं तो पाँच चौक बीस और पचम पच्चीस, फोर फाइव फाइव फोर जो ट्वेंटी एंड फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव, मतलब कि पहली और दूसरी संख्या का अनुपात क्या आ गया, चार अनुपात पाँच। तो मैंने पहली और दूसरी संख्या को किस संख्या से काटा, आपका जवाब होगा पाँच। पाँच से इसे भी डिवाइड किया और पाँच से इसे भी, तो इनडायरेक्टली HCF क्या आ गया बच्चों हमारा, HCF आ गया पाँच। तो मेरी बात आपको थोड़ी बहुत समझ में आ रही है कि HCF वो संख्या है जो गिवन सारी संख्याओं में, दी गई सारी संख्याओं में कॉमन होता है। एक क्वेश्चन तो हो गया ऐसे, एक किसी को अगर पलट देता है, ठीक है, तो वहां पे क्या बोल देगा क्वेश्चन में, वहां पे बोल देगा कि दो संख्याएं हैं, सेम ही क्वेश्चन है, बोल देगा दो संख्याएं और दो संख्याओं का रेशियो है, रेशियो है चार अनुपात पाँच। दो संख्याओं का रेशियो है, जैसे मान लिया सेम क्वेश्चन है, बोल देगा दो संख्याएं तो दो संख्या हो गई, और बोल देगा इनका रेशियो है चार अनुपात पाँच, और फिर ये बोल देगा कि इनका HCF, इनका HCF है कितना बच्चों, पाँच, तो संख्याएं निकालो। तो मैंने अभी भी सिखाया आपको कि HCF वो संख्या होती है जो कि दोनों में कहीं ना कहीं कॉमन होती है। तो बस HCF पाँच है, मतलब इसमें भी पाँच इंक्लूड होगा और इसमें भी पाँच इंक्लूड होगा, तो पाँच के मल्टीप्लाई से तो पाँच चौक बीस और पचम पच्चीस। तो आप समझ पा रहे हैं बच्चों बातों को कि हमने संख्या से पहले रेशियो निकाल लिया और फिर रेशियो से संख्या निकाल ली, और HCF दोनों ही कंडीशन में हमें निकालना आ गया। तो ये तो बिल्कुल बेसिक बेसिक बात थी जो मुझे आज का टॉपिक सिखाना मैं उस पर चलता हूँ, ठीक है बच्चों, इसको नोट डाउन कीजिए। तो जैसा कि बच्चों सब बच्चों का सवाल था कि सर छोटी छोटी संख्या को तो चलिए हम HCF आराम से निकाल सकते हैं, लेकिन अगर बड़ी संख्या दे दे तो उसका हम कैसे निकालेंगे। फॉर एग्जाम्पल 168, 189 और 231, ठीक है ना। अगर कोई रैंडम पूछ ले कि इसका HCF क्या होगा, ठीक है, और ऐसे बहुत सी संख्या देते हैं। पहले चलो हम देखते हैं। तो यहाँ पे बच्चों मैं आपको एक चीज़ सिखा रहा हूँ, उसको ऑब्जर्व कीजिएगा, उसी से आपके आंसर बहुत आसानी से निकल जाएंगे। देखिए संख्याएं कितनी बड़ी हो उससे मैटर नहीं करता, आप क्या कीजिए जब भी उसका HCF निकालना है। देखिए बच्चों हम ट्रेडिशनल मेथड से कैसे करते थे, ट्रेडिशनल मेथड होता था थोड़ा सा डिवीजन मेथड से, चाहे फैक्टर मेथड से, कि आप इसको यहाँ लेते थे 168 फिर 189 फिर करते थे, ठीक है ना, डिवाइड इसका, उसमें एक बहुत लंबा प्रोसेस चला था, ठीक है ना, ठीक है ना। हाँ हमारी कैलकुलेशन तेज होती है, उस कैलकुलेशन को हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो अब हमें जो है इस मेथड से नहीं करना है, ठीक है बच्चों। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ मान लीजिए हम यहाँ क्या देखते हैं, आपको हमेशा इनका गैप चेक करना है। क्या चेक करना है बच्चों, गैप। आप देखो एक सौ अड़सठ, वन सिक्सटी एट और वन एटी नाइन, इसमें कितना गैप है, ट्वेंटी वन। अगर आप इन दोनों में गैप चेक करते हो तो कितना आया, फोर्टी टू। जो संख्याओं का गैप होगा या तो वही उन संख्याओं का HCF होगा या उसका फैक्टर उनका HCF होगा। कुछ मेरी बात समझ आ रही है बच्चों? अब देखिए क्या बच गया, ट्वेंटी वन और फोर्टी टू। मैं क्या देख रहा हूं कि ट्वेंटी वन से फोर्टी टू इजिली डिवाइड हो जाएगा और ट्वेंटी वन से ट्वेंटी वन हो ही जाएगा, तो मतलब अपने आप आंसर निकल गया। इसका आंसर कितना होगा बच्चों, ट्वेंटी वन। मेरी बात समझ में आई आपको, ठीक है ना। चलिए एक और सवाल करते हैं पहले।
एक क्वेश्चन मैं दूसरा देता हूँ बच्चों आपको। जैसे मान लीजिए मैंने आपको दिया सेवेंटी, वन ज़ीरो फाइव और वन सेवन फाइव, कि इसका आप मुझे HCF क्या निकाल के दिखाना। बच्चों आज हम HCF को ऐसे निचोड़ के कर लेंगे कि इसके बाद आपको HCF में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी, बस थोड़ा सा फोकस करना है, ठीक है बच्चों। जैसे मान लीजिए सेवेंटी, वन जीरो फाइव और वन सेवेंटी फाइव, अगर इसका मुझे HCF निकालना है, हमें क्या गैप चेक करना है? पहले गैप कितना गैप है, थर्टी फाइव का। यहाँ पे देखते हैं तो कितना गैप है, सेवेंटी का। मैंने आपको अभी भी सिखाया, जो गैप है उसी का HCF निकाल लो या उसी में से कोई संख्या उसका HCF होगा, ठीक है। हम देखते हैं छोटी संख्या क्या है, पैंतीस। मैं पैंतीस से देखता हूँ डिवाइड करके, पैंतीस से ये भी डिवाइड हो रहा है, पैंतीस तीन एक सौ पाँच और पैंतीस पंजे एक सौ पिछहत्तर। मान लीजिए आपको पैंतीस का पहाड़ा नहीं आता, फॉर एग्जाम्पल आपको पैंतीस का पहाड़ा नहीं आता, लेकिन आपको पैंतीस के फैक्टर तो पता है ना, आपको पता है पैंतीस कैसे बनता है, सात पंजे पैंतीस। ये मैं आपको सिखा रहा हूं कि बिना पेन चलाए आप कैसे फटाक से इसका आंसर निकाल सकते हैं, बहुत आसान शब्दों में। तो अगर आपको मान लीजिए थर्टी फाइव का टेबल नहीं आता, आपको सेवन और फाइव का तो आता होगा, सेवन से करो, सेवन से कट जाएगा, सेवन से सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव थर्टी फाइव और सेवन टू जा फोर्टीन और सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सेवन से कट गया। और देखिए फाइव से तो कट जाएगा क्योंकि जीरो और पाँच है, तो ठीक है। तो जब इन दोनों से कट गया इसका मतलब इससे भी कट जाएगा, तो मतलब इसका आंसर। अब HCF है तो मैं ये देखना पड़ता है कि भाई पैंतीस भी और सत्तर भी है, तो सत्तर से कटेगा नहीं कटेगा, तो मैं देख रहा सत्तर से ये तो कट जाएगा, लेकिन सत्तर से ये दोनों संख्याएं नहीं कटेंगी। तो यहाँ पे हमें कोई भी मेथड नहीं अप्लाई करना पड़ा, इसी सिंपल मेथड से हमारा आंसर निकल गया थर्टी फाइव। बच्चों मेरी बात समझ में आ रही है आपको? चलिए ये दोनों क्वेश्चन मैंने कराए, एक क्वेश्चन आप मुझे करके दिखाइए। जैसे मान लीजिए मैं आपको क्वेश्चन देता हूँ दो सौ सोलह, दो सौ अट्ठासी और सात सौ बीस। मेरे साथ साथ करिए बच्चों, मेरे साथ साथ करते करते आपको सवाल नहीं आ गया ना तो आप मुझे बोल दीजिएगा, ठीक है। ये सवाल निकाल के दिखाते हैं, जल्दी करके दिखाइए मुझे सवाल, फिर हम इसके थोड़े से लेवल बढ़ाएंगे इसका, ठीक है ना। आप देखते हैं इतनी बड़ी संख्या, अब आप सोचते हैं यार मेरे को तो दो सौ का पहाड़ा आता नहीं। अरे पहाड़ा पढ़ने की जरूरत ही नहीं है यार, आपको बस क्या करना है, गैप चेक करना है। देखिए कितना गैप है, सेवेंटी टू का। स, स, हमने देखा कि यहाँ से थोड़ा सा गैप बड़ा बन रहा है, वो भी हमें करने की जरूरत नहीं है। आप छोटा वाला गैप निकाल लो। आप क्या करेगा, जो दो छोटी संख्या उनको पकड़ लो, बस उनका गैप निकाल लो, आंसर वहीं से आ जाएगा। अब कितना आ गया, सेवेंटी टू। तो मैंने आपको पहले भी सिखाया था, या तो आंसर सेवेंटी टू होगा या सेवेंटी टू का कोई फैक्टर इसका आंसर होगा। तो पहले हम सेवेंटी टू से ट्राई कर लेते हैं। अगर आप सेवेंटी टू से ट्राई करते हो, ठीक है बच्चों, तो अगर सात से, अगर मान लो आपको सेवेंटी टू की टेबल नहीं आती, तो आपको ये तो पता होगा ना कि बहत्तर कैसे बनता है, आपको पता है नाइन एट जा सेवेंटी टू या एट नाइन जा सेवेंटी टू। आप नाइन से और एट से कर लो, अगर नाइन और एट दोनों से डिवाइड हो रहा है तो सेवेंटी टू से तो अपने आप हो जाएगा। लेकिन अगर करना चाहते हो सेवेंटी टू से, ये तो देखते डिवाइड हो गया, सेवेंटी टू टेन जा सेवन ट्वेंटी। और अगर ध्यान देते हो तो बहत्तर तिया दो सौ सोलह और बहत्तर चौके दो सौ अट्ठासी। अगर आपको बहत्तर पढ़ाने आता बच्चों तो नौ और आठ से डिवाइड करके देख लीजिएगा, ठीक है बच्चों। तो ठीक है, तो हमें ये दिखे कि ये 72 से डिवाइड हो रहा है, मतलब इसका HCF कितना आ गया बच्चों, 72। I hope आपको बच्चों मेरी बातें समझ में आ रही हो। तो मैंने आपके लिए मेथड और आसान कर रहा हूँ, अब मैं थोड़ा सा लेवल और बढ़ाऊंगा। तो पहले आप इन तीन सवालों को नोट कर लीजिए, फिर हम अपने अगले कुछ सवालों की ओर बढ़ते हैं। तो बच्चों आइए अपने लेवल को थोड़ा सा इंक्रीज करते हैं। आप देखिए छः सौ उनतीस, सात सौ तीन और पंद्रह सौ सत्रह। आप अगर वही बाबा आजम के तरीके से करते तो भाग वाले तरीके से या फैक्टर से करते, लेकिन देखिए हम सोचते हैं यहाँ पे, मैंने आपको क्या सिखाया था सबसे पहले, गैप चेक करना है। दो छोटी संख्या है देखो, उनको गैप चेक करो। तुम देखते हैं इसमें और इसमें कितने गैप है, तो 630 के आसपास है, तो 30 और 70, 70 और 4 74, सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर का गैप है, ठीक है बच्चों। अब इन दोनों में अगर आप गैप चेक करते हो तो बताइए कितना गैप है, ठीक है, तो आपका जवाब होगा 814, क्योंकि 700 से 1500 तक में 800 गैप है और 17 में से 3 के तो 14। अब मैंने वैसे हमें ये भी निकालने की जरूरत नहीं थी, हमें हमेशा बस दो छोटे संख्याओं पकड़ना, उनको पकड़ना है, 74। अब मुझे ये पता है कि या तो इसका HCF 74 होगा या 74 का कोई फैक्टर होगा। देखिए अब ये 74 है, तो मुझे ये बात तो कंफर्म है कि 74 से तीनों संख्या नहीं कटेगी। क्यों? क्योंकि ध्यान से देखिए 4 ये एक सम संख्या है और देखिए 9 3 और 7 ये एक विषम मतलब ऑड नंबर है, तो ये आंसर कंफर्म हो गया कि 74 इसका आंसर नहीं है। मैंने वो क्या कहा था कि जैसे पता चलता है वो आंसर नहीं है उसके फैक्टर कर लो। अगर आप इसके फैक्टर करोगे तो आपको पता है कि सैंतीस दूनी चौहत्तर, सैंतीस दूनी चौहत्तर। अब मुझे तो बात पता है कि मैं 2 से तो नहीं कटेगा, क्योंकि 2 से तो कट नहीं सकता, क्योंकि 9 है, 3 है और 7 है, क्या बच गया 37। तो 37 इसका आंसर होगा। कैसे? अभी देखिए मैंने वो क्या कहा था कि इन संख्या को मत काटो, जिनका गैप है इनको देख लो डिवाइड करके, अगर इनका गैप डिवाइड हो गया तो संख्या भी डिवाइड हो जाएगी। देखिए सैंतीस से कटा तो सैंतीस दूनी चौहत्तर पूरा कट गया, और सैंतीस से इसको काटो देखो तो सैंतीस दूनी चौहत्तर, सात बच गया, सात और चार सैंतीस दूनी चौहत्तर, तो बस गैप डिवाइड हो गया, मतलब संख्या भी डिवाइड हो जाएगी। तो बताइए बच्चों आपको तरीका समझ में आया नहीं आया? चलिए अगले सवाल पर अप्लाई करते हैं। क्या लिखा बच्चों, 126, 168 और 231। फिर से क्या करो, गैप चेक करो, तो यहाँ से यहाँ पर 4 2, ठीक है 42, कितना गैप होगा बच्चों 42 का। अब 168 से 231, तो 200 तक बत्तीस और इकतीस 63, मैंने को वैसे भी कहा था कि आप छोटी संख्या ही पकड़ लो, आपका वहीं से आंसर आ जाएगा। अब ये 42, अब मुझे पता है या तो इसका HCF 42 है या 42 का कोई मल्टीपल है। देखिए 42 नहीं हो पाया, क्यों? 42 से मान लिया ये कट जाएगा, 42 से ये भी कट जाएगा, लेकिन 42 से ये नहीं कट सकता, क्यों? क्योंकि यहाँ पर इकाई के स्थान पर एक ऑड नंबर है और ये एक इवन नंबर है। बस फटाफट क्या कर दो, फैक्टर कर दो। मुझे पता है इक्कीस दूनी बयालीस है ना बच्चों, 42 का फैक्टर करते हैं इक्कीस दूनी बयालीस। तो देखो दो से तो कटेगा नहीं, क्योंकि ये तो दो से कट नहीं कटेगा, ये दोनों तो कट जाएंगे लेकिन ये नहीं कटेगा। तो देखिए इसका मतलब आंसर कितना होगा बच्चों, 21। कितना होगा बच्चों आंसर, 21। देख लेते, मैंने आपको कहा भी था कि इसको डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, गैप को कर दो। देखो इक्कीस दूनी बयालीस और इक्कीस तिया तिरसठ, इक्कीस से दोनों चलेंगे नहीं चलेंगे बच्चों। अब इसके लिए आपको पहाड़े पे थोड़ा बहुत हाथ बैठा होना चाहिए बच्चों। मैंने आपको इसलिए भी कहा था कि जो मेरी स्टार्टिंग की जो कैलकुलेटिव की जो क्लासेस है उनको ध्यान से देखिए और स्क्वायर, क्यूब और टेबल तीनों याद कीजिए। तो बच्चों अब अगला सवाल, अब तीन संख्या का हो गया तो मैंने चार संख्याएं भी ले ली है। क्या संख्या है, एक हज़ार छप्पन, ग्यारह सौ अट्ठासी और पंद्रह सौ चौरासी। संख्याएं आगे पीछे भी हो सकती है, उससे आपको घबराना नहीं है। आपको पहले छोटी दो छोटी संख्याएं देखनी है, ठीक है बच्चों। हम देखते हैं एक हज़ार छप्पन और ग्यारह सौ अट्ठासी। अब दोनों गैप चेक करते हैं तो ग्यारह सौ अट्ठासी में से तो ग्यारह सौ में तो एक सौ एक सौ बत्तीस, ठीक है बच्चों, कितना गैप है, वन थर्टी टू का, ठीक है। और ग्यारह सौ अट्ठासी में से पंद्रह सौ चौरासी घटा दे, ठीक है बेटा, तो चौरासी तीन माइनस चार माइनस चार माइनस थ्री नाइन्टी सिक्स, कितना आ गया बच्चों, थ्री नाइन्टी सिक्स। हम कैसे माइनस कर लेते हैं इसको, ये चीज़ थोड़ा सोचनी है। देखिए ग्यारह सौ अट्ठासी है तो ग्यारह सौ अट्ठासी से बारह सौ अट्ठासी, तेरह सौ अट्ठासी, चौदह सौ अट्ठासी, पंद्रह सौ अट्ठासी, चार सौ हो गए, या चौरासी है, चार पीछे आ जाओ, आंसर आ गया थ्री नाइन्टी सिक्स। तो आप इस तरीके से भी देसी तरीकों से कैलकुलेशन कर सकते हो यार, ठीक है। हमेशा बेटा वो बाबा आजम के तरीके अपनाना छोड़ दो ऐसे करके, फिर हाथ सिल लेना ये वो, थोड़ा सा समझिए, कॉम्पिटिशन में आइए, ठीक है ना। ये प्रैक्टिस आप अभी से करोगे तब जाके आप आगे सफल होंगे, ठीक है बच्चों। तो चलिए अब देखते हैं हम, मैंने आपको क्या कहा था कि आप जो गैप होगा, छोटा गैप कौन सा है, वन थर्टी टू, ठीक है ना, ठीक है ना। तो हम देखते हैं इसी पे चेक कर लेते हैं ना पहले, वन थर्टी टू और थ्री नाइन्टी सिक्स। अगर आपको एक सौ बत्तीस का पहाड़ा हल्का फुल्का भी याद है, एक सौ बत्तीस छोड़िए, अगर आपको बत्तीस का पहाड़ा भी याद है तो आपका आंसर यही निकल गया आपका एक सौ बत्तीस। तो देखिए एक सौ बत्तीस तिया तीन सौ छियानवे, क्यों, सौ तिया तीन सौ और बत्तीस तिया छियानवे। तो ठीक है, आपका आंसर यहीं से आ चुका है कि आपका HCF कितना है, वन थर्टी टू, ठीक है ना। अगर आपको मेरी बात समझ में नहीं आई तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसके फैक्टर कर लो, ठीक है बच्चों। अगर आपको नहीं आता, ठीक है, तो हम क्या देते हैं एक सौ बत्तीस, तो मुझे पता है छियासठ दूनी एक सौ बत्तीस, तो देखिए दो से तो सारी संख्या भाग हो जाएंगी, ठीक है ना। और हमें गैप चेक करना, मेनली गैप, अगर गैप डिवाइड हो गया उस संख्या से तो वो पूरी संख्या भी आपस में डिवाइड हो जाएगी। देखिए दो से ये भी कट जाएगा और दो से ये भी कट जाएगा। अब 66 का आप बोलोगे सर हमें तो 66 की टेबल भी नहीं आती, लो भैया तो 66 का भी आधा कर लो। आप अगर देखते हो तो 66 का आएगा ग्यारह छिंगे छियासठ, इलेवन सिक्स, अरे ग्यारह और छः का पढ़ा तो आता होगा, छः से देखो काट के तो देखो छः से कट जाएगा, छः दूनी बारह, एक और दो, छः दूनी बारह, छः छिंग छत्तीस, तीन और छः, छः छिंग छत्तीस, ग्यारह से देखो काट के, देखो ग्यारह कम ग्यारह, दो और दो बाईस, ग्यारह दूनी बाईस, और ग्यारह से काटा ग्यारह तेरह तैंतीस, छः और छः छियासठ, ग्यारह छिंगे छियासठ, मतलब इससे कट गया, मतलब ये इन टोटल ग्यारह से भी कट गया, छः से भी कट गया और दो से भी कट गया, तो अपने आप आंसर क्या आ गया वन थर्टी टू। अगर आपको वन थर्टी टू के टेबल आती होती तो आपका सवाल और भी जल्दी निकल जाता। बच्चों ये देखिए इन कैलकुलेशन थोड़ा बहुत दिमाग हल्का फुल्का शुरू मारना पड़ेगा, ये आपको उन ट्रेडिशनल मेथड से थोड़ा सा सही टाइम में और कम समय में आंसर दे सकते हैं। तो बच्चों सवालों का लेवल थोड़ा सा और हाई करते हैं। मैंने बच्चों जो एग्जाम्पल्स उठाए हैं, आपको पता है मैथ की एक बहुत फेमस बुक है R S Agarwal, R S Agarwal, yellow cover वाली छोटी सी आर एस अग्रवाल की जो बुक है, ठीक है ना, ये मैंने एग्जाम्पल्स वहीं से उठाए। ज़्यादातर बच्चों के पास आर एस अग्रवाल की बुक होती भी है। और मैं आपको ये बताने वाला था कि मेरी इस क्लास के बाद मैं उसी क्लास में, मतलब उसी बुक में से जो LCM और HCF के क्वेश्चन है उनको मैं कंप्लीट करवाऊंगा। आपको यहाँ पे बुक दिखाई दे रही होगी बोर्ड के ऊपर, ठीक है बच्चों। तो चलिए पहले सवाल करते हैं, ठीक है, करके दिखाइए बच्चों मुझे सवाल, ये वाला सवाल आप मुझे करके दिखाइए। हम क्या करते हैं बच्चों, पहले भाई गैप चेक करते हैं। आप अगर गैप चेक करोगे तो मैंने कहा था छोटी संख्या पकड़ लो दो ना, ये दो छोटी संख्या, इनमें देखते हैं तो हमें फाइव ट्वेंटी एट, पाँच सौ अट्ठाईस का गैप है। और अगर मैं इनका भी गैप देखना चाहूँ तो इसमें गैप कितना बच्चों, फाइव नाइन्टी फोर, दिख रहा है बच्चों, फाइव ट्वेंटी एट और फाइव नाइन्टी फोर। अब यहाँ पे आप फंस गए कि सर ये तो फाइव थोड़ा सा गैप बड़ा हो गया भाई, इसको कौन वो करेगा। तो जब ऐसे आए तो आप इसका भी गैप निकाल लो। मैंने कहा ना गैपिंग सिस्टम से, ये जो हमारा मेथड चल रहा है गैप मेथड का, हम गैप मेथड से सवालों करने की कोशिश करेंगे। अब मैं कहता हूँ कि इसको मैं गैप देखता हूँ तो इसका गैप आया सिक्सटी सिक्स का, कितना है बच्चों, सिक्सटी सिक्स। अब मैं ये ट्राई करता हूँ कि क्या ये दोनों टेबल सिक्सटी सिक्स से जा सकती है, ठीक है ना, मतलब ये दो संख्याएं हैं, ये अगर ये सिक्सटी सिक्स से डिवाइड हो गई तो मेरा HCF मेरे सामने रखा हुआ है। मुझे मान लो सिक्सटी सिक्स की टेबल भी नहीं आती है, लेकिन मुझे ये पता है कि सिक्सटी सिक्स कैसा होता है, इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स, तो इलेवन से और सिक्स अगर देख लो, ठीक है ना, तो सिक्स से करते हैं तो सिक्स से ही कट जाएगा अगर देखते हैं, ठीक है। देखिए छः निम चौवन, पाँच और चार छः निम चौवन, यहाँ पे अगर छः अट्ठे अड़तालीस, चार और छः अट्ठे अड़तालीस, छः से तो कट गया। अब ग्यारह से देख लो, ग्यारह पंजे पचपन, चार और चार चौवालीस, ग्यारह चौके चौवालीस, ग्यारह से कट गया, और ग्यारह से इसे काटा, ग्यारह चौके चौवालीस, आठ और आठ ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, मतलब ग्यारह से भी कट गया और छः से भी कट गया। तो देख रहे हो भैया कि कितने भी बड़े सवाल हो उसका आंसर चुटकियों में कैसे निकल रहा है, तो आंसर आ गया सिक्सटी सिक्स, ठीक है बच्चों, कितना आंसर आ गया बच्चों, सिक्सटी सिक्स। चलिए ये सवाल मुझे करके दिखाइए बच्चों, ये भी आपकी आर एस अग्रवाल की बुक का ही है, आप देख लीजिएगा जिसके पास ये बुक होगी, ठीक है बच्चों। मुझे करके दिखाओ बेटा इसका क्वेश्चन।
ठीक है ना। चलिए मैं आपको ना ऐसा करता हूँ कि इसके ना ऑप्शन देता हूँ, थोड़ा सा आपके लिए आसान हो जाएगा कि कभी कभी देखिए अगर मैं आपको इसको ऑप्शन लिख के दे दूँ, मैं आपको दे दूँ seventy three, forty seven, seventy nine और एट्टी वन, है ना। मैंने मान लीजिए चार ऑप्शन दिए, ठीक है बेटा। इसको मैं ये भी सिखाऊंगा कि ये पूरा चैप्टर आप आंसर टैली से बहुत आसानी से कर सकते हो, जिसकी कैलकुलेशन पे हाथ मजबूत होगा, ठीक है बच्चों। तो देखते हैं, पहले गैप चेक करते हैं। बताइए बच्चों फटाफट कितना गैप है, तीन हज़ार तीन सौ सोलह, थ्री हंड्रेड सिक्सटीन गैप है। कितना गैप बच्चों, तीन सौ सोलह का। तो इतनी बात तो कंफर्म हो चुकी है यहाँ से कि जो भी आंसर होगा वो तीन सौ सोलह का ही फैक्टर होगा। ये बात तो आपको पता है कि जो भी आंसर होगा वो तीन सौ सोलह का फैक्टर होगा। अब मुझे दिखता है कि तीन सौ सोलह ये किस, अगर थोड़ा सा अगर बच्चों आप दिमाग लगाते हो तो ठीक है, वरना आप क्या करना तीन सौ सोलह को इन चारों में से किसी से डिवाइड कर देना, जिससे डिवाइड हो जाएगा आंसर वही संख्या होगी। अब मुझे दिख रहा है तीन सौ सोलह ये कहीं ना कहीं तीन सौ बीस के आसपास है, समझ आ रहा है बच्चों। देखो तीन सौ बीस के आसपास है ना, और तीन सौ बीस कहीं ना कहीं बत्तीस है, तो देखिए बत्तीस, ये हम ऑप्शन को देख के सोचते हैं, देखते हैं बत्तीस ये किस पहाड़े में आता है, एक तो चार के पहाड़े में आता है और आठ के पहाड़े में, चार के आसपास की एक ही संख्या है सैंतालीस, और लेकिन मैं देखता हूँ कि तीन सौ बीस ये तीन सौ सोलह के पास में है ना, तीन सौ सोलह के आसपास है, तो ये आठ के पहाड़े में आता है, और मुझे पता है कि चार और आठ में आठ वाला बड़ा होगा, क्यों क्या निकालना है HCF, ठीक है ना। और तो देखिए बच्चों तीन सौ बीस, तीन सौ सोलह क्या है, तीन सौ बीस से कम है, तो अस्सी से जस्ट कम वाला आंसर होगा, मतलब आंसर हो गया सेवेंटी नाइन। आप देख भी लो कि देखिए seventy nine, seventy nine four जा होता है थ्री हंड्रेड सिक्सटीन। ये मैंने कैसे पता लगाया, मुझे पता है कि अस्सी चौके तीन सौ बीस होते हैं, और देखिए चार कम था तो इसलिए, ठीक है ना। तो हम इस तरीके से भी इसका आंसर निकाल सकते हैं। आज होप बच्चों आपको मेरी बातें समझ में आ रही होंगी। एक और सवाल आप मुझे करके दिखाइए, ठीक है बच्चों, जल्दी। इसके ऑप्शन भी मैं आपको चलो लिख के दे रहा हूँ, इसके ऑप्शन चलो मैं देता हूँ आपको फोर्टीन, ट्वेंटी वन, थर्टी फाइव और सेवेंटी। चलिए बताइए मुझे आंसर फटाफट जल्दी। पहले गैप निकालिए फटाफट। गैप कितने का, अगर यहाँ देखते हैं तो वन सेवेंटी फाइव का गैप है बच्चों, ठीक है। कितने गैप है, वन सेवेंटी फाइव का। मैंने आपको कहा भी था कि दोनों गैप निकालने की जरूरत भी नहीं है, इसी गैप से या तो आंसर वन सेवेंटी फाइव होगा, वन सेवेंटी फाइव हो नहीं सकता, क्यों वन सेवेंटी फाइव से ये तो जा ही नहीं सकता, तो आंसर इसका कोई ना कोई मल्टीपल होगा। अब मैं देता हूँ फोर्टीन से, तो फोर्टीन से डिवाइड और फोर्टीन से डिवाइड हो नहीं पाया, क्यों, क्योंकि इकाई के स्थान पे पाँच है, तो ये तो ऐसे ही कट गया। ट्वेंटी वन की टेबल में सेवेंटी फाइव वन सेवेंटी फाइव आता ही नहीं है, ठीक है, तो क्या बच गया पैंतीस और सत्तर, सत्तर के टेबल में भी वन सेवेंटी फाइव नहीं आता, तो क्या आंसर हो गया थर्टी फाइव। तो देख रहे हो बच्चों कि इस तरीके से आप अगर थोड़ा सा इस पर हाथ बैठाओ तो आप बहुत आसानी से HCF को निकाल सकते हो।
इसके क्वेश्चन में, इसके कुछ क्वेश्चन मैं आपको करने के लिए दूंगा, लेकिन इसके जो HCF के एक दो और टाइप है मैं उसको समझा दूं आपको इसी मेथड से, ताकि आपके दिमाग में मेथड ढंग से सेटल हो जाए। तो चलिए बच्चों पहले इसको नोट डाउन कीजिए। हमारे सवालों की सीरीज अब स्टार्ट हो चुकी है बच्चों, और ये सवाल आर एस अग्रवाल का ही है आपका, ठीक है, देख लीजिएगा। क्या बोल रहा है, वह बड़ी से बड़ी, जैसे ही बोलता है बच्चों बड़ी से बड़ी, आपको क्या निकालना, बड़ी से बड़ी मीन्स हाईएस्ट, हाईएस्ट का मतलब जैसे ही बोलता है बड़ी से बड़ी, हमें मतलब सवाल में क्या निकालना है, HCF, ठीक है बच्चों। तो वह बड़ी से बड़ी संख्या याद करो जिससे 804 और 1745 को भाग देने पर, मतलब डिवाइड देने पर क्या बचना चाहिए, 5 और 6, मतलब ये बचना चाहिए रिमाइंडर। ये क्या बचना चाहिए बच्चों, रिमाइंडर मीन्स ये बचना चाहिए शेषफल। तो ये क्वेश्चन का टाइप फर्स्ट सेकंड है आपका, जहां पे दो कोई भी संख्या दे देगा, दो संख्या, तीन संख्या, चार संख्या, और ये बता देगा कि उनको डिवाइड करने पर फलाना फलाना रिमाइंडर बचना चाहिए। तो कैसे करते हैं इसको, बिल्कुल सिंपल मेथड है। क्या है बच्चों, पहली संख्या क्या है, 804, ठीक है, दूसरी संख्या क्या है, 1745। आपको कुछ भी नहीं करना, कह रहा है 804 और 1745 को भाग देने पर 5 बचना चाहिए और 6 बचना चाहिए, तो उसी 5 को यहाँ से डिवाइड कर दो और उसी 6 को यहाँ से डिवाइड कर दो, बिल्कुल सिंपल बच्चों। तो कितना आया, 799, और इसको करने पर कितना आया बच्चों, 739। बस जो संख्या आएगी इसी का आपको निकाल देना है HCF। और अभी मैंने आपको HCF निकालने का शॉर्ट तरीका सिखाया, आपको क्या करना है कि देखिए भाग तो करने वाली थोड़ी सी दूर की बात है, आप क्या कर लो ना, गैप ले लो। आप देख लो सत्रह सौ उनतालीस और सात सौ निन्यानवे में कितना गैप है, बताइए जल्दी बच्चे, जल्दी बताइए, ठीक है। <clears throat> तब तक उसको हम कर देते हैं, ठीक है। अगर आप देखते हो ध्यान से बच्चों, सत्रह सौ उनतालीस और सात सौ निन्यानवे, ठीक है, आप देखते हो तो इनमें है नाइन फोर्टी गैप, नौ सौ चालीस का गैप है, ठीक है बच्चों। अब है नौ सौ चालीस गैप, मतलब ये बात कंफर्म है कि आंसर नाइन फोर्टी तो होगा नहीं, बात तो कंफर्म है, क्यों भाई नाइन फोर्टी से ही नहीं जा पाएगा ना। मतलब एक तरह से हमें पिछला सवाल नहीं मिल गया कि दो संख्याएं सत्रह सौ सात सौ निन्यानवे और सत्रह सौ उनतालीस, और उसके गैप हमें कितना मिल गया, नौ सौ चालीस। तो ये बात तो कंफर्म है कि नौ सौ चालीस इसका आंसर नहीं होगा। अब आपको ये बात पता है कि अगर पेपर में दिया होगा तो पेपर में इसका ऑप्शन दिया होगा। मान लीजिए मैं ऑप्शन लिखता हूँ, ठीक है, ऑप्शन में आपको देता हूँ चार ऑप्शन, सैंतीस, सैंतालीस, सत्तावन और मान लीजिए कुछ भी देता हूँ, मान लो पैंतालीस, ये देता हूँ, ठीक है, ये मैंने आपको ऑप्शन दे दिया, ठीक है। अब मुझे पता है कि इसका आंसर क्या होगा, न, आ, मतलब जो भी होगा नाइन फोर्टी का मल्टीपल होगा। अगर आप थोड़ा दिमाग लगाते हो, देखिए बच्चों ध्यान से, यहाँ पे हम क्या करते हैं, कॉन्सेप्ट और आंसर टैली मेथड दोनों को मिक्स करते हैं। हम देखते हैं पहली संख्या थर्टी सेवन, क्या है बच्चों, थर्टी सेवन। थर्टी सेवन से तो किसी, क्योंकि थर्टी सेवन टू जा सेवेंटी फोर होते हैं, सैंतीस दूनी चौहत्तर, तो इससे तो ये कटेगा नहीं, तो मतलब ये तो आंसर हो नहीं सकता ना। मैंने कोई तो कहा था कि इसका फैक्टर होगा कुछ ना कुछ। अब देखते हैं फोर्टी सेवन, मुझे दिख गया कि सैंतालीस दूनी नाइन्टी फोर, मतलब चौरानवे, तो सैंतालीस दूनी चौरानवे, हाँ तो ये इसका आंसर हो सकता है। अगर 57 इसका आंसर नहीं हुआ तो कन्फर्म। अब देखो 57 दूनी कितना होता है, 114, तो मतलब इसका आंसर नहीं होगा। और 45 अगर हो भी गया तो हमें क्या निकालना, हमें तो हाईएस्ट वाला निकालना है ना बच्चों, HCF, तो इसका आंसर हो गया ऑटोमेटिकली 47। तो बच्चों आप बात समझ रहे हो कि बिना डिवाइड के हम कैसे सवालों को आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। ये हमारा बच्चों टाइप सेकंड है। चलिए इस आ, ये आप इसको नोट डाउन कीजिए, मैं इसमें एक और सवाल आपको ऐड करता हूँ, ठीक है ना, जल्दी से नोट डाउन कीजिए, ठीक है बच्चों। पूरा क्वेश्चन सेम रहेगा, अब मैं थोड़ी संख्या थोड़ी सी बढ़ा दूंगा, ठीक है बच्चों। पूरा क्वेश्चन सेम रहेगा, मैं संख्या जो है इसमें बढ़ा दूंगा, ठीक है ना। क्वेश्चन पूरा यही कहिए। अब मैं संख्या लेता हूँ बेटा, इसे मैं यहाँ पे रब कर देता हूँ, ठीक है ना। संख्या मैं आपके ले लेता हूँ बच्चों, संख्या है आपकी छः सौ उनतालीस, सात सौ बारह, छः सौ उनतालीस, सात सौ बारह और पंद्रह सौ पच्चीस। अब तीन संख्या ले ली मैंने, और यहाँ जो रिमाइंडर बच रहा है वो रिमाइंडर <clears throat> जो है आपका बचेगा दस, नौ और आठ, ठीक है। तो संख्या बढ़ गई, सेम क्वेश्चन पूरा वही, वह बड़ी से बड़ी संख्या याद करो जिससे छह सौ उनतालीस, सात सौ बारह और पंद्रह सौ पच्चीस भाग देने पर दिस, दिस एंड दिस, ये शेषफल बचना चाहिए। कॉन्सेप्ट अभी मैंने आपको सिखा दिया, हमें कुछ भी नहीं करना, हमें सिंपल सा क्या करना है, फटाफट उस संख्या से उसके रिमाइंडर हटा दो, ठीक है ना। ये सब संख्या, ये सब आप बहुत तेजी में करोगे बच्चों, ठीक है। ये आपको लिखने की जरूरत भी नहीं है, ये तो मैं आपको समझा रहा हूँ इसलिए लिख रहा हूँ, वरना आप इसे माइंड में आराम से कर सकते हो। इसको करा तो कितना है सिक्स ट्वेंटी नाइन, इसको करा तो कितना आया सेवन हंड्रेड थ्री, और इसको करा तो कितना बच्चों पंद्रह सौ सत्रह। हमें क्या करना है, इनका HCF निकाल देना है, ठीक है बच्चों। वही गैप मतलब संख्या फिर से हमें मिल गई छः सौ उनतीस, सात सौ तीन और पंद्रह सौ सत्रह, ठीक है। वही गैप चेक करना सेवेंटी फोर और यहाँ पे चेक चेक करते तो आठ सौ चौदह। याद कीजिए अभी मैंने जस्ट थोड़ी देर पहले इसका सवाल सिखाया नहीं सिखाया, तो हमारे वाले मेथड से कर लो, या ऑप्शन आएगा तो ऑप्शन के साथ आंसर मार देना, क्योंकि आंसर या तो सेवेंटी फोर हो, सेवेंटी फोर हो नहीं सकता। पूछे क्यों, क्यों, क्योंकि देखिए ये फोर है, एक इवन नंबर है, और देखिए सब क्या है, ये ऑड नंबर है, तो मतलब आंसर सेवेंटी फोर का मल्टीपल होगा, मतलब थर्टी सेवन। तो बच्चों मेरी बात समझ में आ गई आपको ये, ठीक है। तो ये हुआ बच्चों हमारा टाइप सेकंड। अब मैं इसका लास्ट टाइप कर रहा हूँ, टाइप थर्ड, ठीक है बच्चों, इसे नोट डाउन कीजिए फटाफट। तो बच्चों आज का जो टाइप थर्ड है उसको भी पढ़ते हैं सवाल, सेम सवाल है बिल्कुल, खाली एक चीज अलग है। क्या बोल रखा है, वह बड़ी से बड़ी, जैसे बोल दिया बच्चों बड़ी से बड़ी, क्या निकालना है आप सबको, HCF. सीधे बड़ी से बड़ी का मीन्स होता है हाईएस्ट, ठीक है बच्चों। तो वह बड़ी से बड़ी संख्या संख्या बताइए जिससे 62, 132 और 237, हमने इस बार तीन संख्या ले ली ना, इसको डिवाइड करने पर देखिए संख्या ये रही आपकी, और क्या बोल रहा है, इसको डिवाइड करने पर क्या बचे, इक्वल रिमाइंडर। मैं यहाँ पे लिख भी दे रहा हूँ बच्चों इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को लिए, इक्वल, ठीक ना, रिमाइंडर।
मतलब कि बराबर शेषफल या फिर समान शेषफल बचे, ठीक है ना, रिमाइंडर, ठीक है बच्चों। तो इस सवाल को कैसे करना है, हमारे पास संख्या तीन हो चुकी है। संख्या क्या है हमारी, संख्या है 62, 132 और 237। तो जब भी बोलता है बच्चों की इक्वल रिमाइंडर बचे, ये बात ध्यान रखना, ये किसके लिए कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट है बच्चों आपके लिए जब बोलता है कि समान शेषफल बचे, ठीक है बच्चों। तो जब भी बोलता है समान शेषफल बचे, हमें कुछ नहीं करना, हमें इन्हीं तीन संख्याओं को आपस में डिवाइड कर दे, ओ गैप निकालना है, डिवाइड नहीं करना बच्चों, इन्हीं तीन संख्याओं का आपस में गैप निकाल देना है, ठीक है बच्चों। तो जैसे कि पहली संख्या क्या है, जैसे मान लीजिए 237, इसमें से कर दिया 132 को माइनस, फिर 132 इसमें से कर दिया 62 को माइनस, और फिर क्या बच गया 237, इसमें से कर दिया 62 को माइनस, ठीक है बच्चों। तो बस अब देखिए माइनस करने पर आंसर कितना आ रहा है, जब आप इन दोनों को माइनस करोगे तो आंसर आएगा 105, इन दोनों को माइनस करोगे तो आंसर आएगा 70, और इन दोनों को माइनस करोगे तो 175। कितना आंसर है बच्चों, 175। जो ये संख्या निकलती है हमें इसका क्या निकाल देना है, HCF। तो बच्चों बात समझ आ गई। और अभी देखो थोड़ी देर पहले मैं आपको बताया भी था कि फिर से वही क्वेश्चन बन गया कि 70 है, 105 है और 175 है। गैप चेक करो कितने का है, 35 का, और यहाँ पर कितना 70 का। HCF हो गया आपका 35, क्योंकि आपको बता चुका हूँ पहले कि गैप ही उसका HCF होगा या गैप का फैक्टर। जब 35 से तो दोनों कटी जा रही संख्या है तो HCF कितना होगा, 35। तो I hope आपको बच्चों मेरी आज जो HCF का जो हम कॉन्सेप्ट आपको क्लियर कर रहे हैं, ये सारा कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा। इसको खाली एक बार ढंग से कॉपी में नोट कर लो बच्चों, आप खुद समझ जाओगे मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि math is nothing only practice, ठीक है ना। तो एक सवाल इसे नोट कीजिए, एक सवाल मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है बच्चों। हाँ भाई, तो देखते हैं, वह बड़ी से बड़ी संख्या बताइए। सेम क्वेश्चन है, 590, 908 और 1014 को भाग देने पर इक्वल रिमाइंड, ठीक है, इक्वल रिमाइंडर बचना चाहिए। तो मैंने आपको कहा था कुछ भी नहीं करना, इन्हीं तीनों संख्याओं को आपस में माइनस कर लो। क्या था बच्चों, 590, 908 और 1014। जब हम इनको आपस में माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, आप खुद देखिए बच्चों, ठीक है। तो इसमें से इसे माइनस करा तो 106 बचा, ठीक है। इसमें से इसे माइनस करा तो 624 बचा, और इसमें से इसे माइनस कर दिया तो कितना बच गया बच्चों, 318। मतलब हमें इसका HCF निकालना है। क्या निकालना है बच्चों, इसका HCF निकालना है, ठीक है। तो आपको दिख भी रहा होगा बच्चों कि HCF निकालने की जरूरत नहीं, हमें यहीं से दिख गया कि ये 106, देखिए 106 इन दोनों को आराम से डिवाइड कर रहा है। देखिए 106 तिया 318 और 106 सॉरी बच्चों यहाँ पे, ठीक है ना, यहाँ पे फोर ट्वेंटी फोर आएगा, ठीक है, ये फोर, ठीक है, तो एक सौ छः चौके चार सौ चौबीस। आप गैप निकालना, ठीक है बच्चों, आपको देखो पाँच सौ नब्बे में से नौ सौ आठ घटाओगे तो कितना बचेगा, तीन सौ अठारह। नौ सौ आठ में से एक हज़ार चौदह माइनस करोगे तो कितना आएगा, एक सौ छः, और इसमें से इसे माइनस करोगे तो कितना आंसर आएगा, चार सौ चौबीस। अगर आपको यहीं से आंसर समझ में आ गया, देखिए एक सौ छः चौके चार सौ चौबीस और एक सौ छः तिया तीन सौ अठारह, ठीक है। अगर समझ में नहीं आया तो फिर से भाई गैप निकालिए और गैप से आपका आंसर बहुत आसानी से निकल जाएगा। तो इसका आंसर कितना आ गया बच्चों, इसका आंसर आ गया वन जीरो सिक्स। तो बच्चों आप इसको नोट डाउन कीजिए, मैं इसके सवाल जो अभी आपको देना है मैं बोर्ड पे नोट कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो बच्चों ये जो कुछ क्वेश्चन है, ये चार क्वेश्चन के जवाब इसको देख लीजिए ध्यान से। इससे क्वेश्चन आपको मुझे कमेंट बॉक्स में करके दिखाना है। जो मैंने अभी मेथड सिखाया है उस मेथड को अप्लाई करके आपको इन सवालों के जवाब मुझे निकाल के दिखाना है। मैं उम्मीद करता हूं बच्चों कि HCF का, HCF को करने का ये तरीका आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। अगर आपको ये तरीका अच्छा समझ में आया तो इसकी घर पे ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए और अपने बाकी दोस्तों तक भी इस वीडियो को पहुंचाइए ताकि वो भी हमारे चैनल से जुड़े और इसी तरीके के नए नए ट्रिक्स सीखते रहें। तो ठीक है बच्चों, मिलते हैं अपनी अगले वीडियो में। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि जो ये क्वेश्चन है, मैंने कुछ क्वेश्चन इसमें आर एस अग्रवाल से लिए हैं और आगे चल के अब मैं आर एस अग्रवाल की जो सीरीज़ है उसको भी आपको उसी बुक से कराऊंगा। तो ठीक है बच्चों, मिलते हैं अपनी अगले वीडियो में। तब तक घर रहिए, सेफ रहिए, धन्यवाद।